और ये सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं दुबई से जहाँ पर आपको रजसभा सांसत कारतिकेश रर्मा इंडिया नियूज फाउंडर प्रोमोटर कारतिकेश रर्मा नजर आ रहे हैं साथी आपको चिराख पासवान भी इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं दरसल ये तस्वीरे जो हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर दुबई में तीन दिन भारत उस्वा का आयोजन जो है वो किया जा रहा है इस दौरान तीन दिनों तक देश भक्ती से ओप्रोच सांस्कृतिक कारकरम आयोजित किये जाएंगे इसके साथ ही वहाँ पर नाट म मौसब ही होगा और खास बात यह है कि तीन दिनों तक भारत उस्वा का ये आयोजन दुबई में पहली बार हो रहा है और इसमें UAE में रहने वाले सभी भारतियों को इस आयोजन से जोड़ा जाएगा ये सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर इस वक्त एक एक्जिबीशन की तस्वीरे हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं तमाम तस्वीरे जो हैं वो लगाए गई हैं और वहां के लोगों से मुलाकात करते हुए बाचीत करते हुए रजसबा सांसत कार्टके शर्मा को आप देख सकते हैं ये सीधी तस्वीरे हम आपको दुबई से से जोड़ना जो दुबई में रह रहे हैं तीन दिन तक भारत उस्सों के दौरान भारत के सभी प्रांतों के सांस्क्रितिक कारक्रम जो हैं यहां पर आयुजित किये जाएंगे और इसके साथ ही इस उस्सों में मदप्रिदेश के डॉक्टर प्रदीप रॉय चुराग पासव रोहन करेंगे और इसके साथ ही भारत उस्सों यूएई के लोगों के लिए भारतिय कला और संस्कृति की भावना का जश्न बनाने वाला अपने आप में अनूठा आयोजन है और इसमें कला शास्त्रिय भारतिय संगीत साहित चर्चा लगू फिलमें आदिप्रदर्शित की जाएंगी कारकरम में आपको बता दें भारतिय के प्रमुक कारोबारी नेताओं का टॉक शो भी होगा और साथ ही भारत उस्सों में तीन हजार से अधिक लोगों के शामिल होने की उम्मीद जो है वो जताई जा रही है तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर आप च इस तरह का कारकरम जो है वो दुबई में हो रहा है तीन दिन का ये भारत उस्सों है जिसका मकसद है सभी भारतियों को इस आयोजन से जोड़ना और इस जोरान तीन दिनों तक देश भक्ती से ओध प्रोथ सांस्कृतिक कारकरम आयोजित किये जाएंगे जोरान वहाँ पर नाटे महसो भी होगा खास बात ये है कि तीन दिनों तक भारत उस्सों का ये आयोजन दुबई में पहली बार हो रहा है और इसके साथ ही यूएई में रहने वाले सभी भारतियों को इस आयोजन से जोड़ा जाएगा देखे वहाँ पर आप कारतिक राजस्वा सांसत कारत क शर्मा को आप देख सकते हैं लोगों से बातचीत करते हुए और जो खास महमान वहाँ पर पहुचे हुए हैं उनसे मिलते हुए इस कारकरम में शामिल हुए हैं वो और अपनी बात रखेंगे साथी चिराग पासवान को भी आप देख सकते हैं तस्वीरों में जहां पर चि के से आज़ादी का जश्म जो है वो देखने को मिलेगा प्रवासी भारतियों का यूई में भारत तुस्व जो है मनाया जा रहा है तीन दिन तक भव कारकरम का आयूजन किया जा रहा है देशभक्ती से भरपूर सांस्कृतिक कारकरम होंगे दुबई में पहली बार भारत तुस्व का आयूजन किया जा रहा है और इसके जरिये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसरे से विश्व पठल पर देश का मान तिरंगे का मान सम्मान कैसे लगातार भड़ रहा है जब इस तरह के कारकरम सिर्फ भारत की धरती नेबल की विदेशों में भी आयूजित किये जाते हैं और बड़ी संख्या में भारतियों में उस्वा जो है वो देखा जाता है तो इस तस्वीरे बताती है कि कैसे दुनिया भर में भारत का मान सम्मान भड़ रहा है और यहां आ रहे हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं साथी चिराग पास्वान भी आपको इस कारकरम में नजर आ रहे हूँगे किसके अलाबा मद्रप्रदेश के डॉक्टर प्रदी प्रॉय अजया लोक सहित अन्य प्रमोक अथिती और उद्योग पती जो हैं वो सकारकरम में शामिल होंगे और साथी इस उस्तो की शिर्वार जो है वो बंदे मात्रम से होगी समापन पर राश्गान होगा 15 अगस को सभी मिलकार धजा रोहण करेंगे भारत उस्तो युएई के लोगों के लिए भारतिय कला और संस्कृती की भावना का जश्र मनाने वाला अपने आप में अनूठा आयोजन होगा इसमें कला शास्त्रिय भारतिय संगीत साहितिक चर्चा लगूफिल में जो हैं वो प्रदर्शित की जाएंगी कारक्रम में भारतियों के प्रमुक कारुबारी नेताओं का टॉक शो भी होगा भारत उस्तो में तीन हजार से अधिक लोगों के पहुँचने की आश्रंका जटाई जा रही हैं बड़ी संग्खा में लोग जो हैं वो इस कारक्रम में पहुचेंगे जो भारतिये वहाँ पर रहते हैं तो यह सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जोहाँ पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं दुबई में आज़ादी का अमरित महसो अनोखे तरीके से आज़ादी का जश्न जो है वो मनाया जा रहा है और आज से ही इस कारक्रम की शिरवात हो गई है तीन दिन तक यह पूरा कारक्रम यहाँ पर रहने वाला है अब रवासी भारती युए में मनायेंगे भारत उस सो तीन देनों देश भक्ती कारक्रमों में मद्वर्देश के लोग भी जो हैं वो शामिल होंगे वहाँ पर जो लोग रहते हैं दोवई में भारत के आज़ादी का जश्न जो है वो उस पार देखने को मिलेगा किस तरह से देश जो है वो आज़ादी के जश्न में जूबा हुआ है लगातार हम देख रहे हैं यहाँ पर भी किस तरह से तिरंगा बाइक रैली निकाली जा रही है और तमाम बड़े नेता खुद प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी यागरे करें कि हर घर तिरंगा जो कैंपेंड है उससे बड़ी संख्या में लोग जो है वो जुड़े और यही आजादी का जश्न जो है सुतंतरता दिवस पर योई में भारत उस्तो मनाये जा रहा है तीन दिन का ये पूरा कारक्रम है जिसमें